स्वामी जै अगला सवाल राजीश गोयल का है उनकी ससुर्जी को चौथी स्टेज का लंग कैंसर है कैंसर स्पाइनल कॉट तक फैल चुका है इसी के साथ साथ आप इस बात का भी जवाब दीजेगा कि जो लोग लंग कैंसर से जूज रहे हैं और अगर फर्स स्टेज में हैं क्योंकि करी बार तो डिजेक्ट भी नहीं हो पाता है तो उन्हें क्या करना चाहिए राजीश गोयल के सवाल के साथ साथ आप इसका भी जवाब दीजेगा तो पहली बात तो गोयल साथ को कहुँगा कि वो प्रणायम जैसे मैंने अभी बताया पूरा प्रवपर करें इसके साथ साथ जो ओशिदी बताई उसमें एडिशनल कर लें कि वो दूद में हल्दी सिलाजी चौनप्रास दूद में हल्दी, सिलाजी, चनप्रास और स्वासारी और कायक अपका काड़ा भी साथ में पेले, पूरे शरीर का शोधन हो जाएगा पवन मुक्तासर उत्तार पादासर और कहीं पर भी शरीर में गाठ आती है तो उसको हलके में ना ले स्वामी जी एक सवाल आया है, गुरु ग्राम से नवीन बाली का सवाल है और ये कह रहे हैं कि उम्र इनकी 69 साल है, पिछले 2 साल से मल्टिपल सिस्टम एट्रोफी से जूज रहे हैं और थोड़ा अलग इनोंने सवाल भेजा है और बहुत उमीद हैं इनको आपसे हैं, कह रहे हैं कि शुगर हमेशा 100 से 200 के बीच रहता है चलना, बोलना, लिखना सब इनका दूबर हो गया है, बहुत परेशानी हो रही है बोडी बैलन्स भी इनका गड़बडा गया है और बीमारी का उपाय आपसे जानना चाह रहे हैं क्या आपके क्या योग गराम में आ सकते हैं अर अगर वहां आएंगे तोollen जो परेशानिया से फक्रुष और योक्राम में आसकते हैं पक्का मिलेगा पक्का इनका बैलेंस रिएमारी जो यहों से मोटरल नीर्ड घिगेश से लेकर के जो एक कदम भी नहीं चल पा रहे थे अब वो पूरा एक एक किलोमेटर चल पा रहे यहाँ पर तो इनको जरूर लाम मिलेगा घर पर थोड़ा सा क्या होता है खान पान और जो पूरी सुबह से शाम तक ठेरापी दे के पूरी बोड़ी को डीटॉक्स करते हैं यह भी एक बड़ा सिध्धानत है चलो बस्रीका भी करते हैं बस्रीका कपाल भातिया नुलोम बिलोम यह तीन स सबसे महतों प्रणाया में और पूरी बोड़ी को डीटॉक्स करते हैं उसके लिए अलग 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 तहराप्या देते हैं उसके लिए प्रक्षारन कराते हैं उसके लिए बस्ति कराते हैं उसके लिए एनेमा देते हैं उसके जलिती सूत्र लिती कराते हैं फिर अलग पूरी बोडी को डिटोक्स करते हैं देखो इसकी कुटाई कर ले अच्छे से यह तो अलवेरा हो गया यह आलवेरा है और यह हो गया गिलोई इसको अच्छे से कूटले फिर यह गया नीम यह पूरे परिवार के लिए हो गया जो आज डाल रहा हु यह तुलसी फिर यह हो श्करिब एक एकड़ के अंदर वो रखी हाली और सब को पिलाते हैं फिर इसके अंदर ये वीट ब्रास जो है ये खुब पिलाते हम आपने पेशेंट को सब को पूरा ऐसे ये पुटाई करके इसकी फिर मिक्से में डालके इसकी घुटाई करके आज इसका दूस बना देंगे सब को पिलाएंगे ठीक है फैनो यह ऐसे अच्छे से कुटाई कर लें इसकी सुबह साम और जखो इसमें सबसे बड़ी बात है फिर इसी के अंदर भी गोमुत्र पी सकते हैं इसको अलग से भी ले सकते ह अच्छा यह कुछ और भी बन रहे है मिनाक्षी उठना पड़ेगा यह जो है उसको कुटाई करके अब इसके अंदर डाल दिया है और इसी के अंदर ही यह गोधन अर्क डाल सकते हैं यह गोधन अर्क भी इसी के अंदर डाल सकते हैं और किसी को बकबका अलगते आहा तो अलग से भी पी सकते हैं तो इसको ऐसे डाल करके अब इसमें स्वाद का क पूरा त्यार हो रहा है थोड़ा इसके अंदर पानी डाल दो पानी डाल करके इसको और घुमा देते हैं और इसको छान करके पी लेते हैं ये संजीवनिई है कैंसर के रोगियों के लिए और अनुलोम मिलोम के साथ साथ जिनको हाट फ्लेसेश्स बहुत होते हैं रेडियेशन और क्यूमों के बाद तो पूरे बाल जड़ जाते हैं, पूरा सरीर उबलने लगता है, तो वो अनुलोम मिलोम, इसके बाद भ्रामरी उदगी, और शीतली शीतली करो, जीवा बाहर निकाल के, ऐसे, ऐसे पूरा सीतली, और इसको साथ से ग्यारा बारता करें, और सीत करें, तो ये, चलो, बंद करो अब इसको, और इसको अब छान लो, देखने में तो बहुत अच्छा और फ्रेश लग रहा है, स्वामी जी, ये तो एकदम फ्रेशी था, इतनी जबरदास घुटाई की इसकी, अब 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 लोग ये समझ लें कि ये गन्ने का जूफ है और चुपचप ही जाएगा, अब इसको प्लाएंगे, तो थोड़ा इसमें पानी डालके, दबा दो इसको थोड़ा, मतलब स्वामी जी, एक ब ये और ये और और ओर गरिक खाना खाए, गाय से भैस के गोबर से, पशुधन से, गाय का सबसे अच्छा माना जाता है, गोधन और गोबर पर आधारी तो खेती है, गोधन आधारी जो खेती है, वो जबरदस्त है, बस ये इतना करेंगे, तो फिर कोई कैंसर की प्रब्लम अच्छा खाए, अच्छे से योगा भ्यास करें, और अगर कैंसर फोर्ट स्टेज में पहुँच भी गया है, तो अपनी अलोपेती दवायों के साथ-साथ, कीमो थेरेपी के साथ-साथ, योग का साथ ना छोड़े